अपने फादर का नाम यहाँ पे उठा कर आप डाल दीजिए एप्लीकेशन में, जिस टाइम आप वीज़ा के लिए अप्लाई करते हैं उस टाइम डाल दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपका वीज़ा इशू हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert. दोस्तों, कल वाली वीडियो मैंने जो आप लोगों को बताया था कि अभी इंडियन लोगों का वीज़ा इशू होने के लिए कम से कम तीन नाम चाहिए, और ये अपडेट मैंने आप लोगों को Qatar visa center का जो वेबसाइट है, इंडिया का वेबसाइट है, वहाँ जाकर के मैंने आप लोगों को लाइव प्रूफ दिखाया था। तो उस वीडियो के नीचे आप में से बहुत सारे भाइयों ने पूछा था कि ये वीज़ा इशू होने के लिए तीन नाम का क्या लफड़ा है, इसके बारे में पूरी वीडियो बनाइए ताकि हमें अच्छे से समझ में आ सके। तो इस वीडियो में आप लोगों को यही हम क्लियर करने वाले हैं कि तीन नाम का क्या फंडा है। हर एक आदमी के पासपोर्ट में तीन नाम होता है, बस यह है कि आपको जानकारी की ज़रूरत है। आगे बढ़ने से पहले मैं क्लियर कर देता हूं कि ये सिर्फ इंडियन भाइयों के लिए है, नेपाली, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी इन भाइयों के लिए दो नाम का कोई लफड़ा नहीं है। जब तक इन लोगों के बारे में कोई अपडेट नहीं आ जाता है तो इन लोगों का दो नाम से भी वीज़ा इशू हो सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो दोस्तों, अभी हम आप लोगों को वाइट बोर्ड पर लेकर चलेंगे और वहीं पे आप लोगों को क्लियर करके समझाएंगे कि क्या फंडा है, आप लोग इस प्रॉब्लम से कैसे बच सकते हैं। दोस्तों, मैं आप लोगों को समझाने के लिए वाइट बोर्ड यूज़ कर रहा हूं ताकि आप लोगों को अच्छे से बात समझ में आए। आप यहां पर देख सकते हैं गिवन नेम है और यहाँ पर आपको नीचे में ऊपर में सरनेम नज़र आ रहा होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गिवन नेम में मैं एक एग्जांपल यूज़ कर रहा हूँ, ये जो है महज इत्तेफाक हो सकता है। हो सकता है कि अगर आप में से किसी भाई का सेम टू सेम नाम अगर मैच कर जाए तो ये इत्तेफाक हो सकता है। मैं आप में से किसी का नाम टारगेट करके यूज़ नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं गिवन नेम और ऊपर में है सर नेम। तो यहाँ पर आपको सिर्फ दो नाम नज़र आ रहा होगा, एक हो गया आपको मजहर और दूसरा हो गया आपको सिद्दीकी। तो मान लीजिए अगर ये आदमी इंडियन है तो इसको वीज़ा इशू करने के लिए तीसरा नाम भी चाहिए, तो तीसरा नाम आप कहाँ से लाएंगे? तो इंडियन पासपोर्ट का जो बैक साइड होता है, सबसे आखिर वाला साइड होता है, तो उसमें आप आखिर ऊपर सबसे ऊपर में देखेंगे आप, तो सबसे ऊपर में आपको वहाँ पर आपको पेरेंट का नाम आएगा। तो पेरेंट में सबसे पहले फादर का नाम आता है, तो फादर का नाम वहाँ से आप ले सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पर दो नाम है, फादर का भी दो नाम आपको यहाँ मिल जाता है। तो यहाँ पर जो फादर का दो नाम आपको मिल जाएगा, उस फादर का दो नाम को आप इसके अपने नाम के साथ में आप इसको जोड़ लीजिए, तो इस तरह जो है चार नेम हो जाता है। तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपका वीज़ा आराम से इशू हो जाएगा। तो ये बात हो गई कि अगर आपके पासपोर्ट में सिर्फ दो नाम है फ्रंट पेज पे तो आपको फादर का नाम यहाँ से लेना पड़ेगा। अगर आपके पासपोर्ट में ऑलरेडी तीन नाम है, जैसे यहाँ पर मजहर सिद्दीकी है, लेकिन इसके अगर मैं आगे बढ़ा देता हूँ मजहर आलम, यहाँ पर मैंने आलम बढ़ा दिया, तो यहाँ पर ऑलरेडी तीन नाम हो चुका है। मजहर आलम आपको दूसरा नाम हो गया, अब ये सिद्दीकी क्या हो जाएगा, ये थर्ड नेम हो जाएगा। तो तीन नाम हो गया। तो अब आपको फैमिली नाम या जो है आपका फादर का नाम लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना ही नाम से आपका वीज़ा इशू हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है।
दोस्तों अब जो आप नेक्स्ट नाम देख रहे हैं ये भी मैं महज इत्तेफाक हो सकता है, अगर आपके नाम के साथ मैच हो जाए तो मैंने टारगेट करके किसी का नाम नहीं लिया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं गिवन नेम में आपको यहाँ पर दो नाम है, एक है आपको राम हो गया और दूसरा आपको कुमार हो गया। यहाँ पर आपको सर नेम में कोई भी नाम नहीं है तो इस तरह का पासपोर्ट बनता है। तो इस सूरत में आपको क्या करना पड़ेगा, आपका जो पासपोर्ट का जो बैक साइड है जहाँ पे आपका फादर का नाम लिखा रहता है वहाँ पे जो है आप फादर का नाम उठा करके आपके नाम के साथ में इसको अटैच कर दीजिए। अगर इस तरह फादर का नाम अपने साथ मिला देते हैं तो वहाँ पर जो टोटल आपको तीन नाम या चार नाम हो जाएगा। तो इससे भी कोई दिक्कत की बात नहीं, आपका वीज़ा आराम से निकल जाएगा। इसी तरह मान लीजिए यहाँ पर यहाँ पर मैं सिर्फ राम लिखता हूँ, उसके बाद मैं कुमार को यहाँ डिलीट कर देता हूँ। मान लीजिए सिर्फ पासपोर्ट सिर्फ एक नाम है, मैंने ऐसा पासपोर्ट भी देखा है, मैंने एक लेडीज़ का पासपोर्ट देखा था, उसमें जो अस्मा का नाम लिखा था, सिर्फ अस्मा, ओनली अस्मा, जो है इसमें सर नेम यहाँ पर कुछ भी नहीं दिया हुआ था। तो यहाँ पर गिवन नेम में सिर्फ आपका एक नाम दिया हुआ है, आपका सर नेम में कुछ भी नहीं है और आगे यहाँ पर भी कुछ नाम नहीं है। तो इस सूरत में भी आपको क्या करना पड़ेगा, आपके पासपोर्ट के जो सेकंड लास्ट पेज है, सबसे लास्ट पेज है, वहाँ पे आपके जो फादर का नाम लिखा रहेगा, अपने फादर का नाम यहाँ पे उठा कर आप डाल दीजिए एप्लीकेशन में। जिस टाइम आप वीज़ा के लिए अप्लाई करते हैं उस टाइम डाल दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपका वीज़ा इशू हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। यहाँ पे दोस्तों मैं इंटरेस्टिंग बात आप लोगों को बता देता हूँ, वो ये कि जो यहाँ पर जो एक नाम या दो नाम का जो प्रॉब्लम होता है, ये खास करके इंडिया में जो बिहार और यूपी की जो साइड के लोग होते हैं तो उन लोगों को एक नाम होता है या ये कि दो नाम होता है। अगर आप उससे आगे चले जाएँ, जैसे आपको हैदराबाद हो गया या ये कि आप मलयालम में चले उधर आप चले जाइए, केरला की तरफ चले जाइए, तो केरला वालों में क्या होता है कि इतना बड़ा नाम होता है कि उसमें जो है अगर यहीं पे अगर पूरा नाम लेंगे तो उन लोगों का इसी में फर्स्ट पेज ही में आप लोगों को तीन नाम या चार नाम मिल जाता है। तो उन लोगों को कोई दिक्कत की बात नहीं, उन लोगों का सिर्फ जो है फर्स्ट पेज ही के साथ में वीज़ा निकल सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, उन लोगों का फादर का नेम नहीं चाहिए। यहाँ पर मैं आप लोगों का एक और डाउट क्लियर कर देता हूँ, वो ये कि आप में से किसी जो सिस्टर ने पूछा था कि उसने कमेंट में पूछा था कि असलम भाई जो है मेरा पासपोर्ट में सेकंड नाम या जो सर नेम में जो लिखा हुआ मेरे हस्बैंड का नाम है, तो उससे कोई दिक्कत की बात तो नहीं होगी। तो मैं कहना चाहूँगा कि यहाँ आपका नाम है, यहाँ पे चाहे आपका हस्बैंड का नाम रहे या ये कि आपका फादर का नाम रहे, इससे कोई भी दिक्कत की बात नहीं होगी। मान लीजिए कि यहाँ पर आपका नाम है और यहाँ पर आपके जो है सरनेम में हस्बैंड का नाम है, लेकिन दोनों मिला करके ही सिर्फ दो नाम होता है, तो आपको तीसरा नाम के लिए आपका जो फादर का नेम है वहाँ से आपको लेना पड़ेगा। इस तरह टोटल तीन नाम या जो है चार नाम हो जाएगा तो आपका वीज़ा इशू हो जाएगा। और कतर का जो सिस्टम है, वीज़ा एप्लीकेशन सिस्टम है, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपको पाँच नाम का अलाउ करता है, पाँच नाम से ज़्यादा आप नहीं डाल सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पर जो है किसी आदमी का एक राम हो गया, यहाँ पर हम कुमार डाल देते हैं इसमें जो है सरनेम में, तो यहाँ पर मिला के आपको दो नाम हो जाता है, लेकिन उसका फादर का नाम यहाँ पर चार नाम और हो गया। तो ठीक है, यहाँ पर जैसे राम कुमार, राम कुमार ये दो नाम हो गया पासपोर्ट होल्डर का, लेकिन इसका जो हम फादर का नाम लेंगे तो फादर का उसका ऑलरेडी यहाँ पर चार नाम लिखा हुआ है, तो एक दो तीन चार, मैं यहाँ पे चार नाम मैंने लिख दिया है, फादर का चार नाम है। तो यहाँ पे एक दो नाम हो गया, यहाँ पे दो नाम इधर हो गया और चार नाम यहाँ पे है। तो कतर के सिस्टम में आप लोगों को पाँच से ज़्यादा नाम अलाउ नहीं करता है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, तो यहाँ पे आपको ये करना है कि आप ये नाम ले लीजिए, ये नाम ले लीजिए, इसको आप माइनस कर दीजिए और इसको आप ले लीजिए। तो इस तरह मिला करके एक दो तीन चार पाँच, तो इस तरह मिला करके आप वीज़ा एप्लीकेशन के अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। दोस्तों अगर मैं आप लोगों को चाहता तो डायरेक्ट जो इंडियन जो पासपोर्ट होता है वहाँ से मैं गूगल से लोड करके आपको आप लोगों को वहाँ भी समझा सकता था, लेकिन शायद इसको यूट्यूब अलाउ नहीं करता है, ये जो है पॉलिसी के ख़िलाफ़ है। तो इसीलिए मुझे ये वाइट बोर्ड यूज़ करना पड़ा है। मैं तजुर्बा के साथ में इससे पहले मैंने इस तरह किया था तो कुछ प्रॉब्लम हो गया था, तो मैंने सोचा कि उस तरह लफड़ा मुझको नहीं लेने का, क्योंकि ये चैनल मुझको जो है रेगुलर बहुत सालों तक चलाने का है। अगर आप लोगों का इसमें सपोर्ट और प्यार मिलता रहेगा तो, क्योंकि आप लोगों को इससे बहुत अच्छी अच्छी जानकारी मिलती है, जैसा कि मैं कमेंट पढ़ता हूं तो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत ही पसंद आई होगी। और इस तरह जो मैंने आप आज बोर्ड पर समझाया है तो ये आप लोगों को कैसा लगा, अगर अच्छा लगा, आप लोगों को ज़्यादा बेहतर समझ में आया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ताकि इस तरह के जो कोई भी इन्फॉर्मेशन जो मुझे लगेगा कि बोर्ड पर समझाने मुझे ज़्यादा फ़ायदा, आप लोगों को ज़्यादा समझ में आएगा, तो मैं नेक्स्ट टाइम इस बोर्ड का भी यूज़ करूँगा। तो इस वीडियो के बारे में आप जो भी फीडबैक देना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखें, ताकि मुझे भी हौसला मिले। इस वीडियो को लाइक करके आगे भी शेयर करें अपने तमाम दोस्तों के साथ में। इस वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।